देखिए दूरदर्शी पढ़ेंगे और दूरदर्शी में भी दो लेंस लगा होता है, बस में फर्क क्या है कि इसका जो नेत्रिका लेंस है वो छोटा होता है। ध्यान देना, दूरदर्शी में नेत्रिका लेंस छोटा रखेंगे और अभिदृश्यक लेंस बड़ा रखते हैं, इस तरीके से। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का जस्ट अपोजिट है ये। ये हमारा नेत्रिका लेंस है, इस तरफ हम लोग नेत्र लगाते हैं, ये नेत्रिका लेंस है, इस तरफ नेत्र लगा दीजिए, ठीक है। और इस तरफ क्या होगा, इस तरफ हमारा वस्तु होगा, ऑब्जेक्ट। जिस तरफ वस्तु होता है वो होता है अभिदृश्यक लेंस, अभिदृश्यक लेंस। और जिस तरफ नेत्र होगा उसे हम लोग नेत्रिका लेंस बोलते हैं, नेत्रिका लेंस। तो याद रखिएगा। और इसमें एक दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था होता है, इसमें एक दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था होगा। इसका काम क्या है? इसका काम यह है कि किसी भी प्रतिबिंब को बड़ा करने में किया जाता है। तो यहां पर लिख देंगे इसे दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था, चक्र व्यवस्था। जरा ध्यान देना। और मैंने कहा कि दूरदर्शी दो प्रकार के होते हैं। एक जो पहला दूरदर्शी होता है वो अपवर्तक दूरदर्शी होता है, अपवर्तक दूरदर्शी। और दूसरा नंबर परावर्तक दूरदर्शी, परावर्तक दूरदर्शी। ये जो हम यहां पे बनाए हैं यही अपवर्तक दूरदर्शी है। और इस अपवर्तक दूरदर्शी में दो लेंस लगे होंगे, और ये जो परावर्तक दूरदर्शी है इसे दो वैज्ञानिकों ने दिया है। ये दो टाइप का होगा, एक तो न्यूटोनियम परावर्तक दूरदर्शी और दूसरा केस ग्रेन परावर्तक दूरदर्शी। तो बहरहाल पहले इसको हम समझते हैं कि ये जो मैंने बनाया है ना दूरदर्शी दो प्रकार के, एक अपवर्तक दूरदर्शी और एक परावर्तक। ये जो मैंने बनाया है यही है हमारा अपवर्तक दूरदर्शी। तो इसे अपवर्तक दूरदर्शी किसे कहते हैं? यह एक ऐसा प्रकाशिक, देखो ये छोटा लेंस है तो इसे हम छोटे द्वारक का लेंस बोलेंगे, ये बड़ा लेंस है इसे बड़े द्वारक का लेंस बोलेंगे। यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र है जिसके द्वारा दूर से दूर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंबों को स्पष्ट रूप से देखा जाता है, उसे हम दूरदर्शी कहते हैं या अपवर्तक दूरदर्शी कहते हैं। जिस लेंस का द्वारक छोटा तथा जो लेंस नेत्र की ओर होता है, ये नेत्र है, नेत्र की ओर होता है उसे नेत्रिका लेंस कहते हैं। तथा जिस लेंस का द्वारक बड़ा तथा जो लेंस वस्तु की ओर होता है उसे अभिदृश्यक, यानी एक दूरदर्शी लेकर आंख इधर लगाओगे इस तरफ तो ये लेंस नेत्रिका हो जाएगा, इस तरफ वस्तु की ओर ये लेंस है, इसे हम अभिदृश्यक लेंस कहते हैं। ठीक है। तथा इसमें एक दंतुदंड चक्र व्यवस्था होता है जिसका काम होता है किसी भी वस्तु के प्रतिबिंब को बड़ा करने में किया जाता है। थोड़ा एक बार फास्ट देखते हैं। अपवर्तक दूरदर्शी किसे कहते हैं? यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र है जिसकी सहायता से दूर से दूर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंबों को स्पष्ट रूप से देखा जाता है। जिस लेंस का द्वारक छोटा तथा जो लेंस नेत्र की ओर होता है उसे नेत्रिका लेंस कहते हैं, तथा जिस लेंस का द्वारक बड़ा तथा जो लेंस वस्तु की ओर होता है उसे अभिदृश्यक लेंस कहते हैं। तथा इसमें एक दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था होता है जिसका काम किसी भी वस्तु के प्रतिबिंब को बड़ा करने में किया जाता है, जिसे हम जूम इन जूम आउट, है ना। किसी भी वस्तु को बड़ा करना है तो आप जूम करते हैं कि नहीं, जूम उसी का नाम क्या है, दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था। तो ये रहा इसका फिगर। अब हम लोग अपवर्तक दूरदर्शी का किरण आरेख बनाएंगे। ठीक, तो इतने का स्क्रीनशॉट लेंगे और उसके बाद फिर इसका हम किरण आरेख, किरण आरेख। इसमें देखिए, इसमें होगा क्या कि सबसे पहले यहां पर एक बड़ा लेंस लगाएंगे, क्योंकि जो वस्तु की ओर होगा वो बड़ा लेंस होगा। तो यहां पर एक बड़ा लेंस लेते हैं इस तरीके से। और आप जानते हैं अपवर्तन की घटना हमेशा लेंस के मध्य से होती है, तो यहाँ पे आभासी रूप से इसे हम ड्रा कर देते हैं। फिर देखिए एक इसमें मुख्य अक्ष बनाएंगे। मुख्य अक्ष बहुत जरूरी है क्योंकि बिना मुख्य अक्ष के कुछ वस्तु स्थित नहीं कर सकते। अब देखना इसमें ना ये हमारा एक फोकस है और ये जो लेंस है वस्तु की ओर होगा, इसलिए इस लेंस का नाम होगा अभिदृश्यक लेंस। और किस किसकी ओर है? वस्तु की ओर है, इसलिए इसके फोकस को इसके फोकस को एफ ओ से, और ये वाला जो फोकस हो जाएगा एफ ओ डैश। वस्तु को हम यहां पे कहीं पे रख दे रहे हैं ये, और इस वस्तु का जो नाम है वो ए बी है। वस्तु यहां पे कहीं रखी हुई है, ये वस्तु है ए बी। अब यहां से चलेगी किरण, क्या चलेगी? किरण। किरण कैसे चलेगी? जैसे मान लो हम दूरदर्शी से देख रहे हैं और अगले आदमी, अगला आदमी तभी दिखाई पड़ेगा हमारे दूरदर्शी में जब उसके पास उजाला होगा, तभी तो हम देख सकते हैं ना। वहां पे अंधेरा होगा तो हम नहीं देख सकते। तो जो उजाला है उसकी भी किरणें कहाँ आएंगी? रिफ्लेक्ट होके हमारे दूरदर्शी में। अब ये किरणें चली तो अपवर्तन के पश्चात कहाँ से होकर जाएगा? फोकस से, ठीक है। फिर दूसरी किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर जाएगा तो बिना विचलित हुए सीधे निकल जाएगा। ये थोड़ा और इसको हम अंदर की ओर मोड़ देते हैं यहाँ पे, यहाँ देखो ये यहाँ पे प्रतिबिंब, यहाँ पे दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेदित कर रही हैं। ये दोनों अपवर्तित किरणें हैं क्योंकि लेंस के दाईं ओर जो किरणें निकलती हैं अपवर्तित किरणें होती हैं, और जब दो अपवर्तित किरणें जहां पर काटेंगी वहीं पे हम अभिलंब गिरा देंगे। यहीं पे अभिलंब गिरा दो। जब अभिलंब गिराओगे तो, तो इस वस्तु का जो प्रतिबिंब बना है यही बना है बी डैश ए डैश।
अब यहां पर एक छोटा सा लेंस बनाते हैं। कैसा लेंस बनाएंगे? एक छोटा सा लेंस बनाएंगे, एक छोटा सा लेंस। इससे देखो ये छोटा है ना। अब जब यहां से किरणें चलेंगी ना, ध्यान देना, इसका हम फोकस यहां पर लेंगे। ये मुख्य अक्ष को और थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं इस तरीके से। इसका जो फोकस होगा अपवर्तन लेंस के मध्य से होगा, इस तरीके से देंगे, और इसका जो फोकस होगा यहां पर होगा। ये नेत्रिका लेंस है क्योंकि इधर नेत्र लगाएंगे, इसलिए इसके फोकस को एफ आई से, और एक फोकस अगर यहां पे ले लें तो इसके फोकस को एफ आई डैश से। ये दोनों अभिदृश्यक लेंस के फोकस हैं और ये दोनों नेत्रिका लेंस के फोकस हैं। अब आप देख रहे हो कि ये जो लेंस है और यहां पे प्रकाशिक केंद्र होगा, और किसका प्रकाशिक केंद्र? नेत्रिका लेंस का। प्रकाशिक केंद्र को सब लोग जानते हो सी से प्रदर्शित करते हैं, और चूंकि ये नेत्रिका लेंस है इसलिए इसे सीई से, ये अभिदृश्यक लेंस है इसलिए इसे सीओ से, किससे? सीओ से, अभिदृश्यक लेंस। ये अभिदृश्यक लेंस है, अभिदृश्यक लेंस, और ये है हमारा नेत्रिका लेंस। एक एक पॉइंट समझते रहिए ताकि आप चित्र अच्छे से बना सकें। लेंस मैंने कहाँ रख दिया? यहां पे। यहां पे रखा, एक कंडीशन मिल गया कि ये जो इसका, इस वस्तु का जो प्रतिबिंब बन रहा है वो इस लेंस के लिए वस्तु का काम करेगा। किसका काम करेगा? वस्तु का काम करेगा। अब ये वस्तु कहां पर आ गया? नेत्रिका लेंस यानी प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में। और जब ये प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में आ जाएगा ना, तो समझ लो कि जो प्रतिबिंब है वो आभासी सीधा वस्तु से बड़ा बनेगा। प्रतिबिंब बनाने के लिए कितनी किरण चाहिए? दो। एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर कहां जाएगी? फोकस से। दूसरी किरण, अब इन दोनों किरणों को पीछे बढ़ाएं, ऐसे बढ़ाओगे इन दोनों किरणों को पीछे, तो यहां पे देखो इस तरीके से मिल रही है क्या?
थोड़ा सीधा, आप लोग जबरदस्ती मत करना। देखो उसमें इधर आके बनी थी ना वस्तु, और इसमें इस लेंस और इस लेंस के बीच में ही बन गई है प्रतिबिंब। तो इस वस्तु का प्रतिबिंब यहां पे देखो मिल रहा है, यहीं पे अभिलंब गिरा देते हैं हम, यहीं पे क्या गिरा देंगे, अभिलंब। ये हो जाएगा B double dash A double dash, यानी इस ए डैश बी डैश ये किसका प्रतिबिंब है, ए बी का। और ए डैश बी डैश जो प्रतिबिंब है इस लेंस के लिए वस्तु का काम किया। अब इस वस्तु का प्रतिबिंब कहां बन गया, यहां पे, ये बड़ा बन गया इतना। तो हम इस वस्तु को देखेंगे जब आंख लगा के यहां पे, जब आंख यहां पे लगाएंगे ना, जरा ध्यान देना, ये आंख लगी है, आंख लगाए हैं तो वस्तु ये दिखाई पड़ा और उसका प्रतिबिंब इतना बना, बड़ा बना है। और ये कौन सा दूरदर्शी है, अपवर्तक दूरदर्शी। तो कुल मिला के यहां पे वस्तु रखा था और इस वस्तु का प्रतिबिंब कितना बड़ा बना, इतना बड़ा। अब देखो एक अगर साइज मिलाओगे, एक नलिका बनाओ, ऐसे ले जाओ ऐसे, तो ये कहीं इसके पहले वाले फिगर जैसे बन रहा है क्या? हाँ बन रहा है क्या? ऐसे देखो बन रहा है ना, सेम वही चीज बना है। तो ये किसमें, प्लास्टिक के फ्रेम से बंधे होते हैं। अब देखो ग्राफ ऐसे बनाया, इसके पहले वाला फिगर भी ऐसे कुछ बना था, आप लोग बना लेना ऐसे, ये अलग-अलग कलर से बनाना ताकि अलग-अलग दिखे, किरण मत मान लेना। तो ये हमारा अपवर्तक दूरदर्शी का किरण आरेख जो बनाना था वो तैयार हो गया। तो सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग। अच्छा एक चीज और अभी नहीं बताए, एक चीज और देख लो, ये प्रकाशिक केंद्र से वस्तु की दूरी को, प्रकाशिक केंद्र से वस्तु की दूरी को यूओ से, तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी क्या हो जाएगी, यूओ। और ये देखो इस वस्तु का जो प्रतिबिंब बना है, कहां बना है, यहां पर। तो इस वस्तु का जो प्रतिबिंब बना है उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी को वीओ से। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या बना देंगे? वीओ। अब देखिए, ये नेत्रिका लेंस से नेत्रिका लेंस, ये जो प्रतिबिंब बना है इस लेंस के लिए वस्तु का काम करेगा। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या हो जाएगी? यूई। और इसका जो प्रतिबिंब बना है यहाँ से यहाँ तक की दूरी वीई, या इसी का दूसरा नाम क्या है? डी है। सेम वही संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की तरह है, सेम उसी की तरह है ना।
सर इसमें चिन्ह परिपाटी नहीं लिख सकते क्या?
हाँ, चिन्ह परिपाटी से फॉलो कराओ ना इसे, क्या दिक्कत है। लेकिन क्वेश्चन लगाते समय यहाँ पे आप कोई दिक्कत नहीं, चिन्ह लिखो या ना लिखो।
अच्छा सर ये बताइए, जैसे कोई पूछे कि अब अभिदृश्यक लेंस का जो प्रतिबिंब है कहाँ पर बना हुआ है तो क्या बताएँगे?
हाँ, ऐसा देखो, सीधे बता दो, अभिदृश्यक लेंस का प्रतिबिंब नेत्रिका लेंस के लिए वस्तु का काम करेगा। किसके लिए? वस्तु। अब ये जो प्रतिबिंब बना है, अब ये प्रतिबिंब किसे दिखाई पड़ेगा? ये हमारे पास जाएगा, दो किरण छोड़ेगा, फिर इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो हमको दिखाई पड़ेगा, बड़ा प्रतिबिंब बनाएगा। तो यहाँ पे प्रतिबिंब कितने, कितनी बार बना? दो बार। एक इसके बाद इसका प्रतिबिंब यहाँ बना और फिर यहाँ से किरणें चली तो फिर इसका प्रतिबिंब यहाँ बना, तो दो राउंड बनता है, ठीक है ना। तो लिखिए इतना, फिर आगे बढ़ेंगे हम। सभी लोग, सभी लोग बनाइए जल्दी से। अब देखिए, अपवर्तक दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता पढ़ेंगे। दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता, तो कुल मिला के हम लोग अपवर्तक दूरदर्शी का जो दो लेंसों का जो फिगर था वो मैंने पढ़ा, उसके बाद उसका किरण आरेख भी पढ़ लिया। अब आवर्धन क्षमता की बात करते हैं। तो दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता में यहाँ पे दो केस चलेगा। पहला केस, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृश्य की न्यूनतम दूरी पर प्राप्त हो। जब अंतिम प्रतिबिंब, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की, दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्राप्त हो, प्राप्त हो तो देखिए, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्राप्त हो, यहाँ पर देखिएगा, इस स्थिति में आवर्धन क्षमता को यम से और यम बराबर होगा, यहाँ पे माइनस लगाएंगे, minus F O upon F I. देखिए
भाई सर।
इसके पहले वाले में सरल, आ, इसके पहले वाले में जो बताए थे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में V O by U E था और यहाँ पर F O by F I. F O क्या है? अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी और एफ आई नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी। One plus F I by D हो जाएगा, उसमें डी बाई एफ आई था, यहाँ पर F I by just opposite, वो निगेटिव, वो पॉजिटिव था, ये निगेटिव है। अब इसमें जो नली की लंबाई होगी, नली की लंबाई, नली की लंबाई को यल से, इसका सूत्र क्या मिलेगा? एफ ओ प्लस, देखो एफ ओ का मतलब है अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी और प्लस नेत्रिका लेंस से वस्तु की दूरी यूई, ठीक, हाँ वस्तु की दूरी, नेत्रिका लेंस से वस्तु की दूरी। तो यहाँ पर नली की लंबाई एफ ओ प्लस यूई हो जाएगा। उसके बाद देखिए अब हम केस टू लेंगे। केस टू, जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर प्राप्त हो, जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर प्राप्त हो तो ध्यान देना, जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा तो उसके लिए आवर्धन क्षमता का जो सूत्र होगा यम बराबर minus F O by F I हो जाएगा। ये one plus D by F I by D हट जाएगा ना, ठीक। और उसके बाद नली की लंबाई के लिए नली की यल बराबर F O plus F I हो जाएगा। तो इस तरीके से अपवर्तक दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता जब देखो ज्यादा से ज्यादा अगर दूरदर्शी भी कह दे, अपवर्तक शब्द नाम न ले, तो समझ लेना यही सूत्र लगाना है। परावर्तक दूरदर्शी एग्जाम में बहुत कम ही पूछा जाता है, ज्यादा से ज्यादा दूरदर्शी। और तो दूरदर्शी का अगर आ गया क्वेश्चन तो समझ लेना दूरदर्शी केवल लिखा रहे क्वेश्चन में तो समझ लेना कौन सा दूरदर्शी है, अपवर्तक। अगर परावर्तक वाला आएगा ना तो उसमें लिखा रहेगा, ठीक, लेकिन अपवर्तक के लिए हो सकता है उसका नाम केवल दूरदर्शी ही दिया रहे। अपवर्तक जब नहीं बोलेगा तो उसे हम क्या बोलेंगे, क्या समझेंगे, अपवर्तक दूरदर्शी। परावर्तक के लिए क्वेश्चन में दे देगा, लेकिन अपवर्तक के लिए हो सकता है ना दे, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन में भी नहीं देता है, ठीक। तो उनको जब भी आवर्धन क्षमता निकालना हो, नली की लंबाई निकालना हो, नली की लंबाई के मतलब दोनों लेंसों के बीच की दूरी, तो ये सूत्र लगाना। अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट जिसकी न्यूनतम दूरी यानी 25 सेंटीमीटर तक रहे वस्तु तो ये, और अनंत तक रहे तो ये। तो इसको लिखिए, फिर आगे बढ़ेंगे।